नमस्कार मित्रों, KOTA ONLINE CLASSES में आप सभी का स्वागत है। साथियों, आज बहुत दिनों बाद आपसे कुछ मुलाकात हो रही है। बहुत बड़ा रीज़न था साथियों, मैं बीमार चल रहा था, बहुत बड़ी परेशानी थी और अभी भी मतलब बीमारी चली रही है, पता नहीं क्या हो गया है। मेरा जो एक हाथ है वो बहुत दर्द हो रहा है और लिख नहीं पा रहा हूँ मैं, तो ये बड़ी समस्या चल रही है साथियों। कहते हैं ना कि समय जो होता है बलवान होता है, मतलब ये मान के चलिए। और अभी भी मुझे जो है ना, मेरी आवाज़ भी आपको बता रही होगी इस चीज़ के लिए। इसलिए साथियों मैं ये कहना चाहता हूँ कि विश्वास बना के रखिए, आपको मैं धोखा देने वाला इंसान नहीं हूँ। और मैंने जब आपसे बोला है कि मैं कोर्स करवाऊँगा तो निश्चित रूप से आपका कोर्स होगा। अभी समय ऐसा ही चल रहा है, बीमारियों का भी समय चल रहा है, अभी बहुत घरों में बीमार हो रहे हैं। आप लोगों के भी परिवार में कहीं न किसी न किसी के तो ऐसा हो ही रहा है। मेरे पास कॉल भी आए हैं कि सर क्या हो गया, क्लासेज नहीं आ रही है, इस वजह से वीडियो मैं बना रहा हूँ। और मित्रों, अभी थोड़ी सी परेशानी थी, शरीर भी साथ नहीं दे रहा था, बीमारी इतनी भयंकर मुझे लग रही है, पता नहीं क्या हो गया है। समय ही ऐसा लग रहा है, विपरीत सा समय दिखाई देता है साथियों। जब कुछ अच्छा करने की सोचते हैं ना, पता नहीं क्यों ऐसा लगता है कि जब जब भी अच्छा करने की सोचा है, जब जब भी भला करने की सोचा है, तब तब ऐसा ही समय क्यों आया है, ये समझ के बाहर है। अब मुझे ऐसा फील होता है मतलब। पर मित्रों, मैं आपसे ये कहूँगा कि हौसला बना के रखिए। समय आता है चला जाता है, और मैं हमेशा कहता हूँ कि समय है निकल जाएगा, ये बात हमेशा मैं कहता हूँ। और यही बात मैं खुद से भी मैं कहता हूँ कि समय है निकल जाएगा। अभी समय ऐसा ही है। तो मित्रों, मैं आपसे भी यही कहूँगा कि अभी वैकेंसीज का समय नहीं है, लेकिन आपको बुलंद हौसले के साथ आगे बढ़ना है और तैयारी ज़रूर रखनी है। अभी मैंने जो टेस्ट सीरीज़ में ले रहा हूँ साथियों, एक तो फर्स्ट ग्रेड के लिए सफलता टेस्ट सीरीज है और सेकंड ग्रेड के लिए परिणाम टेस्ट सीरीज है साथियों। बहुत से स्टूडेंट ने ज्वाइन किया है उसे, मैंने ज़्यादा कोई प्राइज नहीं रखा है उन टेस्ट सीरीज़ का। अच्छे स्टूडेंट उससे जुड़े हैं, लगभग 2000 के आसपास स्टूडेंट उससे जुड़ चुके हैं फर्स्ट ग्रेड की टेस्ट सीरीज़ से, और सेकंड ग्रेड की टेस्ट सीरीज़ से कम से कम तीन से चार हज़ार स्टूडेंट उससे जुड़े हैं। और उसमें जो है टेस्ट सीरीज़ में जो मैं क्वेश्चन दे रहा हूँ वो टाइम टेबल के अकॉर्डिंग ही है कि जैसे मेरे को पता है, मैं पहले ही बता देता हूँ कि अगला टेस्ट किसका होने वाला है, ये भी मैं पहले बता देता हूँ अगर मुझ मुझे मुझे कुछ परिवर्तन करना होता है तो।
मित्रों, आप लोगों को हौसला बनाए रखना है। जीवन मतलब क्या है कि ऐसा फील होता है कि जब जब भी हमने सोचा है कि ऐसा कर लेते हैं, तब कहीं ना कहीं समस्याएं ज़रूर पैदा होती है, कहीं ना कहीं रुकावट ज़रूर आती है। अब उस रुकावट को आपको कैसे, जो बीच में दीवार आई है उस दीवार को कैसे तोड़ के आगे बढ़ना है, ये हौसला आपके पास होना चाहिए। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके साथ भी बहुत सारी समस्याएं हैं। मतलब ऐसा नहीं है कि सभी इजी वे में नौकरी प्राप्त कर लेते हैं, ऐसा नहीं है। बहुत सारी समस्याएं होती हैं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं बेचारे कर्ज लेकर भी पढ़ाई करते हैं, देखिए आप लोग, तो वो एक तरह से उनके दीवार है। अब उस दीवार को, उस समस्या रूपी दीवार को तोड़ना है, तो यही तो हौसला रखना है साथियों। यही चीज़ है कि हमें आगे बढ़ना है, हमें टूटना नहीं है, दिल से नहीं टूटना हमें। कोई बात नहीं है, वैकेंसी नहीं है, हमें धीरे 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 रेंगते रेंगते आगे बढ़ना है। लेकिन समय, अब देखो सारी चीज़ें तो भविष्य के गर्भ में छुपी हुई चीज़ें हैं, किसी को पता नहीं है। हर कोई यही कयास लगा सकता है कि यार इतनी वैकेंसी आएगी, इतनी आएगी, हर कोई यही सोच सकता है। लेकिन मित्रों, हमें घबराना नहीं है और हमें अच्छे से मैनेज करना है इस टाइम को। मतलब ये जो टाइम है ना, ये इतना डिफ़िकल्ट टाइम है एक स्टूडेंट के लिए कि मतलब इसको जीना उसके लिए बहुत मुश्किल सा हो रहा है। देखो वैकेंसी भी नहीं है, अब पढ़ना भी है, मतलब इतनी बड़ी समस्या है, इतनी बड़ी दुविधा है कि करूं तो क्या करूं। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं, उन्होंने दो से तीन बार सिलेबस पूरा कर लिया, वैकेंसी नहीं है, तो उनकी जो हिम्मत है ना वो टूटती है। अगर अभी वैकेंसी आ जाती है ना तो उनकी हिम्मत दोगुना बढ़ जाती। लेकिन पता नहीं गवर्नमेंट क्या चाहती है, गवर्नमेंट क्या करना चाह रही है, ये भी भविष्य के गर्त में ही छिपा हुआ है। तो मित्रों, मैं आपसे यही कहूँगा कि समय है, ये निकल जाएगा। अभी थोड़ा सा समस्यात्मक समय चल रहा है, आपको हिम्मत रखनी है और हिम्मत के साथ आगे बढ़नी है। अभी मेरा भी समय ऐसा ही चल रहा है, बीमारी का घर चल रहा है अभी, ये मान के चलिए। जिस हाथ से मैं लिखता हूँ राइट हैंड साइड से, उस हाथ में पूरा दर्द सा बना रहता है, मैं लिख नहीं पा रहा हूँ, इस वजह से क्लासेस नहीं आ रही है। बस आप लोग आप लोग हिम्मत रखिए और मुझे भी हिम्मत दीजिए कि मैं भी हिम्मत के साथ जो है अब सही हो जाऊं। मैं टेस्ट सीरीज भी, मतलब जो क्वेश्चन है साथियों, वो भी बड़ी मुश्किल से मैं डाल पाता हूँ, मतलब ये मान के चलिए आप, लेकिन मैं डालता ज़रूर हूँ टेस्ट सीरीज के क्वेश्चन को, चाहे पचास ही क्वेश्चन मैं डालता हूँ, लेकिन क्वेश्चन ज़रूर डालता हूँ, तो ताकि स्टूडेंट बेचारा पढ़ रहा है तो वो उसके पेपर तो दे सकता है यार।
ये वाली बात है। तो मित्रों, आप लोगों का ही जो विश्वास है वही मेरी हिम्मत है, मेरी ताकत है, और मेरी जो हिम्मत है, मेरी जो ताकत है, वो आप लोगों का विश्वास है। तो इसी के साथ आप और हम मिलकर के आगे बढ़ रहे हैं। और अभी हार्ड एंड फास्ट इतना कोई ऐसा समय भी नहीं है कि हमें नहीं साहब वैकेंसी चल रही है और अब मैं क्या करूं, मेरा कोर्स भी नहीं हो रहा है, कोर्स भी सर नहीं आगे बढ़ा रहे हैं, वीडियो भी नहीं आ रहा है। साथियों घबराना मत यार, ठीक है, और विश्वास रखना मेरे ऊपर, मैं निश्चित रूप से कोर्स पूरा कराऊंगा। ये वीडियो मेरे बनाने का पर्पज़ यही है कि आप लोग भी हिम्मत रखिए, मैं भी हिम्मत रखता हूँ और आगे हम लोग ज़रूर बढ़ेंगे, ठीक है। तो समय है, समय को कैसे मैनेज करना है मैंने आपसे सीखा है और आपने मेरे से सीखा है, ठीक है मित्रों। तो इसी के लिए मैंने ये वीडियो आज बनाया है कि ताकि आप लोगों को थोड़ा सा हौसला मिले कि नहीं ठीक है, सर की तबीयत अभी ख़राब है, सही हो जाएगी, वीडियो आ जाएंगे। और अब आप लोगों को कैसे विश्वास रखना है, कैसे क्या करना है, ये आपको देखना है, ठीक है। एक दो दिन में मेरी तबीयत थोड़ी और सही हो जाए फिर वीडियो अपन लोग रोज़ ही मैं वीडियो डालूँगा। काव्य शास्त्र अपना चल रहा है, अलंकार चल रहा है। मैं अलंकार पे मैंने वो वीडियो जो पहला वाला बनाया था वो भी बड़ी मुश्किल से बनाया था, ये मानो आप, लेकिन मैंने बना दिया वो, ठीक है। तो अलंकार चल रहा है अभी, मैंने काव्य लक्षण, काव्य प्रयोजन, काव्य हेतु मैंने पढ़ा दिया है और आगे भी अपन इसी तरह से पढ़ते रहेंगे। बहुत सारे पीडीएफ मैंने KOTA ONLINE CLASSES जो ऐप है उसके ऊपर डाल दिए, आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। वो जो भी वीडियो है उनमें link दिया हुआ है, उस link से डाउनलोड हो जाएगा। अभी प्ले स्टोर पे वो नहीं आया है ऊपर, तो link से डाउनलोड कर लीजिए आप लोग, ठीक है। और टेस्ट सीरीज वगैरह जो मैंने डाली है फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड की, सफलता टेस्ट सीरीज फर्स्ट ग्रेड की है, परिणाम सेकंड ग्रेड की है, तो उसे लो-, लोगों ने ज्वाइन किया है, आप भी ज्वाइन कीजिए, ठीक है मित्रों। तो विश्वास बनाए रखिए थोड़ा सा, और आप भी मुझे हिम्मत दीजिए, मैं जिस तरह से आपको हिम्मत देता हूँ, और इसी तरह से मिलकर के आगे बढ़ेंगे हम लोग, और इसी तरह से आगे बढ़ के हम लोग सफलता प्राप्त करेंगे। तो मित्रों निश्चित रूप से आपका सपोर्ट मुझे मिलता रहेगा। और इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।